अपनी कार से हाईवे पे ट्रेवल कर रहा था दुपहर का टाइन था और वो अपने मज़े में अपनी धुन में गाड़ी चला रहा था आगे एक पुल था जिसके नीचे नदी थी जब वो आदमी पुल क्रॉस कर रहा था तो चानक उसको लगा कि गाड़ी चलाने में कुछ दिक्कत हो रही कुछ प्रॉबलम हा रही है उसको अंताजा हो गया था तक कोई नो कोई टायर तो पंक्चर हुआ उसने उसी वक्त गाड़ी साइड पे लगा ही उतर के देखा के लेफट साइड का पीछे वाला टायर पंक् अब वो टायर को निकालने रहा, उसने जोड लगाया, छटके से पीछे कीचा, इसी दुरान उसका पाउन बोल्ट पे लगा और चारो बोल्ट नदी में गिर गए, अब वो बंदा भ्यंकर वाला परेशान, टेंशन में, स्ट्रेस में, अब क्या होगा, अब मैं टायर नहीं चेंज कर पाउंगा, मैं कैसे आगे बढ़ूँगा, मुझे जहां पहुंचना है, कैसे पहुंचना है, कितना लेट हो गया हूँ, इतनी गर्मी में, कोई दूर दूर तक नहीं है, मैं किसी से मदद भी नहीं बाग सकता, शेट यार ये कहां फज़ गया, क्या हो गया, अब वो निराश होकर खड़ा, उसकी सोच काम नहीं कर रही, क्योंकि जब भी वो सोचने बैठता, उसको एक ही बार, बार बार याद आती है, कि सारे बोर्ट नीचे गिर चुके है, और वो आगे नहीं जा सकता, अब ये बंदा परिशानी में साइड में खड़ा, काफी दिन न मदद कर सकता हूँ, वो आदमी जो के पहले सही परेशान है, गुस्से में बोलता है, मेरा टायर पंक्चर हो गया, स्टेप नी लगाने लगा, बोर्ट नदी में गिर गया, आस पास कोई मेकैनिक में है, तू भी क्या मेरी मदद करेगा, वो किसान समझ गया कि गर्मी और प पाकी के तीनों टायर का एक एक बोल्ट निकाल कर इस टायर में लगा लो, और फिर धीरे धीरे गाड़ी चला कर वहां तक चले जाओ, आपका काम हो जाएगा, वो आदमी हरान रह गया, उसका गुस्सा एक तब शान्त हो गया, कि तब फाई सही है, जिस प्रॉब्लम से मैं आदे घंटे से जूज रहा था, इसने कितनी आसानी से उसका solution दे दिया, उसने किसान को बोला, sorry यार मैं गुस्से में था, लेकिन तुझे इतनी जल्दी solution कैसे मिल गया, पहले भी ये problem होई थी, कभी तेरे साथ, किसान मुस्कुराया और कहता है, ऐसा कुछ नहीं है, एक ह परक है, एक ही परक है, कि आप उस परिस्थिती में अपनी परिशानी के बारे में सोच रहते, मैं उसी परिस्थिती में हल के बारे में सोच रहते हैं, तो दोस्तों या तो आप problem oriented हो सकते हैं, या फिर solution oriented हो सकते हैं, या तो problem आते ही, परिशान होते हैं, problem के रावा कुछ द जब महाराना प्रताब की सेना में अकपर की सेना के मुकाबले हाती कम तो उन्होंने अपने घोडों के आगे नकली सून लगा दी कि हाती उन्होंने प्रॉबलम पे फोकस नहीं किया कि हाती कम है उन्होंने सल्यूशन पे फोकस किया घोडों को हाती बना दिया दिरुबाई इम्बानी ने अपने financial status को अपनी माली हालत को problem नहीं माना उन्होंने पकॉडे बेचे येमन में जाके job करी कुछ भी किया आगे बढ़ते रहे क्योंकि वो solution oriented थे problem सोचके रुटनी पैट नहीं गए बहात्मा गांदी, भगत सिंग, चंदरशेकर अजाथ, सुभाष चंदरबोस और ऐसे वई नाम इन लोगोंने problem पे focus नहीं किया हम तो गुलाम है हम तो चलेव हैं गुलाम ही में रहना पड़ेगा इन्होंने solution पे focus किया कि कैसे देश को अजाद कर सकते एक और नाम जो मैं आपको बताना चाहूँगा, जिसकी आवाज मैं अभी से सुन पा रहा हूँ, वो है तुम तुमारी आवाज कि तुम problem oriented नहीं, solution oriented आज से solution oriented problems हर जगा आएंगी, business में आएंगी, पढ़ाई में आएंगी, relations में आएंगी लेकिन जो लोग problem oriented होते हैं, उनको परिशानी के इलावा कुछ नहीं दिखता, परिशानी की वज़े से दिमाग चलता नहीं, हिम्मत और तूप जाती है लेकिन जो लोग solution oriented होते हैं वो सीखते हैं, आगे बढ़ते हैं solution पर focus करते हैं, हल पर focus करते हैं और हिम्मद और चुड़ जाती है वो संजु मूवी में गाना था ना इन गर्दिशों के बागल पर चड़ वक्ताद की रिबान पकड़के पूछना है जीत का पता कर हर मैदान पते अगर आपको भी हर मैदान को पते करना है तो ये बात याद रखना कि आपको problem oriented नहीं solution oriented बढ़ना है हिम्मत तोड़नी नहीं हिम्मत बढ़ानी हैं, हर बात focus solutions पर करना है problem की वज़े से रुपना है stay blessed, stay inspired and I love you all